Welcome दोस्तों, फिर से आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। मेरा नाम है विकी और आप देख रहे हैं माई ट्वेंटी फोर सुबह यूट्यूब चैनल। सो दोस्तों, यह वीडियो जो है हमारा पॉलिटिकल साइंस का तीसरा वीडियो है। अभी तक मैंने दो वीडियो पॉलिटिकल साइंस से, एक हिस्ट्री और और चार ज्योग्राफी से कंप्लीट कर दिया हूं। अगर जिन लोगों ने उस वीडियो को नहीं देखा है तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से उसे जाके देख लेना, ठीक है। या फिर हमारे वीडियो के प्लेलिस्ट में जाके वहां पे लिखा होगा Bihar police constable 2018 all video करके लिखा होगा प्लेलिस्ट में, वहाँ पे सारा का सारा वीडियो आपको मिल जाएगा। और थैंक यू सो मच, आप लोग हमारे वीडियो को काफ़ी अच्छा सपोर्ट कर रहे हैं, तो उम्मीद करते हैं ऐसे भी आगे आप सपोर्ट करते रहिएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। शुरू करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट रहेगा हमेशा आप सबों के लिए कि अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे रेड कलर का बटन दिख रहा होगा, उसे दबा के सब्सक्राइब कर लेना और बगल वाले घंटी को जोर दबाना, ठीक है, ताकि मैं जब भी ऐसे वीडियो अपलोड करूँ तो आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं।
तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला नंबर क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पे पचपन नंबर कि संविधान में कितने वर्ष तक के बच्चों के लिए जो है निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा की व्यवस्था की गई है? तो छः से चौदह साल तक वर्ष के बच्चे को, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं यहाँ पे छप्पन नंबर कि भारत के संविधान को बनाने वाली संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे? तो कौन थे? तो आपका हो गया डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे, राज्य अपहरण नीति की शुरुआत निम्नलिखित द्वारा की गई थी? लॉर्ड डलहौजी के द्वारा की गई थी। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे कि भारत के संविधान निर्माताओं ने निम्न में से कौन सा लक्षण अमेरिका के संविधान से ग्रहण किया था? तो कौन सा है वो आपका ऑप्शन नंबर डी, इनमें से सभी, ए बी और सी तीनों जो है सभी जो है अमेरिका के संविधान से लिया गया है। चलिए अगला देख लेते हैं क्वेश्चन हम यहाँ पे कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राज्य सरकार को ग्राम पंचायत के संगठन का निर्देश देता है? तो अनुच्छेद 40 में जो है ऐसा दिया गया है कि भारत संविधान का जो है अनुच्छेद 40 में राज्य सरकार को ग्राम पंचायत के संगठन का निर्देश देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे, हम्म, अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा यहाँ पे कि राज्यसभा द्वारा लोकसभा को धन विधेयक कितने समय में लौटा दिए जाने चाहिए? तो चौदह दिन के अंदर जो है उसे लौटा देना चाहिए।
अगला क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे कि विधानसभा के निर्वाचन के लिए न्यूनतम आयु सीमा क्या है? तो 25 वर्ष जो है, 25 वर्ष जो है विधानसभा के निर्वाचन के लिए जो है न्यूनतम आयु है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने पूर्ण स्वराज की मांग कब की थी? तो उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने पूर्ण स्वराज की मांग की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे कि प्रशासनिक दृष्टि से अब भारत कितने राज्यों एवं केंद्र शासित प्रदेशों में विभाजित है? तो उनतीस राज्य और सात जो है केंद्र शासित प्रदेश, जिसमें कि दिल्ली जो है राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र कहलाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है हमारा यहाँ पे कि राज्यसभा की पहली बैठक किस वर्ष समापन हुई थी? तो ये है आपका उन्नीस सौ बावन ईस्वी में राज्यसभा की पहली बैठक का जो है समापन किया गया था। दोस्तों अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा हमारे ग्रुप का, टेलीग्राम ग्रुप का, वहाँ पे जाके ज्वाइन कर लो। और इससे पहले कोई भी अगर वीडियो नहीं देखे हो, क्योंकि Political science का इससे पहले दो पार्ट है, तो उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप जाके देख सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे कि मुस्लिम लीग ने मुक्ति दिवस कब मनाया था? तो उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में जो है मुस्लिम लीग ने मुक्ति दिवस मनाया था। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किन राज्य के लोकसभा में अनुसूचित जनजातियों के लिए सबसे अधिक सीटें जो है आरक्षित है? तो वह है आपका मध्य प्रदेश। क्लियर, मध्य प्रदेश। नेक्स्ट है हमारा यहाँ पे कि लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो जी वी मावलंकर जो है लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष रहे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे कि विश्व में लिखित संविधान किस देश का सबसे विस्तृत है? तो भारत। भारत का जो है संविधान सबसे विस्तृत है, सबसे बड़ा है। नेक्स्ट है हमारा यहाँ पे कि भारतीय संविधान सभा की प्रारूप समिति के सदस्य की संख्या कितनी होती है? तो सात। अगला क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे, थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं। हाँ, अगला क्वेश्चन हमारा यहाँ पे कि ग्राम पंचायत कौन सा कार्य नहीं करता है? तो संपत्ति कर का निर्धारण, निर्धारण ये जो है, ये कार्य जो है ग्राम पंचायत के द्वारा नहीं किया जाता है, ठीक है। बाद बाकी जो है आपका ए, बी और डी जो है तीनों किया जाता है ग्राम पंचायत के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे कि ग्रामीण क्षेत्र में छोटे-छोटे विवादों का निपटारा कौन करता है? ग्रामीण क्षेत्र में जानते हो कि आजकल मतलब कि छोटा-छोटा जो है वाद विवाद कुछ ज़्यादा होता है तो उसका निपटारा कौन करता है? तो अनुमंडल अधिकारी जो है उनका निपटारा करता है, उन विवादों को सुलझाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि राष्ट्रीय लोकसभा के सदस्यों में निम्न को प्रतिनिधित्व देने के लिए नामित कर सकता है, तो वो कौन है आपका? Anglo Indian. नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे कि संविधान का प्रारूप समिति के चेयरमैन कौन थे? तो भीमराव अंबेडकर। भीमराव अंबेडकर जो है संविधान सभा, संविधान का प्रारूप समिति के चेयरमैन थे भीमराव अंबेडकर। अगला क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे चौहत्तर नंबर की निम्न में से किसी एक को छोड़कर राष्ट्रपति अन्य सभी को अपने पद से हटा सकता है। तो ऑप्शन नंबर डी मंत्री परिषद को छोड़कर जो है राष्ट्रपति बाकी सभी को जो है अपने पद से हटा सकता है, समझे। अगला क्वेश्चन है हमारा कि किस प्रधानमंत्री ने समाजवाद को विचारधारा को आगे बढ़ाया? किस प्रधानमंत्री ने जो है समाजवाद को विचारधारा को आगे बढ़ाया? तो Jawaharlal Nehru. Clear. Next question है हमारा, भारत में निम्नलिखित में से कौन सा सदन अधिक शक्तिशाली है? तो ये आपका सी, ए और बी, कहने का मतलब लोकसभा और राज्यसभा दोनों ही समान रूप से शक्तिशाली है भारत के संविधान, भारत के सदन में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा यहाँ पे कि राज्यसभा की बैठक, राज्यसभा की बैठक को की अध्यक्षता कौन करता है? तो यहाँ पे आपका आंसर हो गया उप उपराष्ट्रपति जो है राज्यसभा के बैठकों की अध्यक्षता करता है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे स्टार मार्क यानी कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि लोकसभा के लिए निर्वाचित किए जाने वाले सांसद सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी है? तो ऑप्शन नंबर डी पाँच सौ बावन। ऐसे आपको सब जगह पाँच सौ पचास मिलेंगे, लेकिन जब गूगल पर सर्च मैंने मारा तो वहाँ पे दो सदस्य और जो है ऐड किए जाते हैं किसी भी रूप से, तो वहाँ पे आपका लिखा हुआ था पाँच सौ बावन, ठीक है। तो लोकसभा के निर्वाचित किए जाने वाले सांसद सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी है? पाँच सौ बावन। या अगर आपका ऑप्शन में पाँच सौ पचास भी रहेगा तो उसे मार देना, वो भी सही रहेगा। अगर आपके ऑप्शन में पाँच सौ बावन रहेगा तो वो भी मार देना, वो भी सही हो जाएगा। क्लियर। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे हमारा कि भारत का सर्वाधिक शिक्षित राज्य कौन है? तो केरल जो है आपका सर्वाधिक क्षेत्र, सर्वाधिक शिक्षित राज्य है हमारे भारत का।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा यहाँ पे कि राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव कितने वर्ष पर होता है? तो दो वर्ष पे जो है आपका राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव किया जाता है और उसका कार्यकाल जो है आपका छः वर्ष का होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा यहाँ पे कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम विश्व बीस वर्ष किस रूप में जाने जाते थे? अच्छा, तो पहले बीस वर्ष में जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस जो है पार्टी वो किस नाम से जाना जाता था? तो उदारवादी राष्ट्रीयता के नाम से जाना जाता था कांग्रेस। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा यहाँ पे कि भारतीय संविधान को कब अंगीकार किया गया? तो आपका 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को। अगला क्वेश्चन हमारा कि भारतीय संसद का निम्न सदन कौन सा है? भारतीय संसद का निम्न सदन कौन सा है? तो आपका लोकसभा। और हमारा लास्ट क्वेश्चन है पॉलिटिकल साइंस का चौरासी नंबर क्वेश्चन कि भारत की मुख्य भाषा को किस अनुसूची में शामिल किया गया है? तो ये आपका आठवीं अनुसूची में जो है आपका भारत के सभी भाषाओं का विवरण दिया हुआ है। तो आठवीं अनुसूची में जो है भारत का मुख्य भाषाओं को शामिल किया गया है। तो दोस्तों पॉलिटिकल साइंस से रिलेटेड हम लोगों ने चौरासी क्वेश्चन को कंप्लीट कर दिया है। उम्मीद है दोस्तों कि आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक और नीचे कैसा लगा आपको उसको इस वीडियो के नीचे कमेंट जरूर करके बताना। अगर आपको लगे कि हमारा वीडियो शेयर करने लायक है तो प्लीज़ दोस्तों हमें सपोर्ट कीजिए, हमारे वीडियो को शेयर कीजिए। फिर मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।